हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta Hawks Educational Institute. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NALANDA UNIVERSITY के बारे में, नालंदा विश्वविद्यालय तक्षशिला के बारे में हमने बात की थी कि तक्षशिला यूनिवर्सिटी आ, क्या थी और उसका क्या महत्व था, ये सब मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस कर चुकी हूँ। तो आज नालंदा विश्वविद्यालय की बात करेंगे। और ये जो वीडियो है ये आपका एमएड और जो बच्चे यूजीसी नेट एजुकेशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो बच्चे बीएड कर रहे हैं उनको भी ये अच्छे से देखना चाहिए, क्योंकि देखिए ये आपका एजुकेशन से जुड़ा हुआ टॉपिक है और इसकी नॉलेज आपको होनी चाहिए कि एजुकेशन की हिस्ट्री क्या थी और किस तरीके से यूनिवर्सिटी बनी थी पहले। और वीडियो के स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें और दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। और जो प्रीवियस वीडियो है उनको देखने के लिए आप प्लेलिस्ट पर जाएँ, आपका जो भी कोर्स कंटेंट है उसके अकॉर्डिंग प्लेलिस्ट बनी हुई है सभी बच्चों के लिए, चाहे वो बीएड के हैं, एमएड के हैं, तो आप वहाँ पे जाकर अपना जो रिलेटिव वीडियोस हैं वो देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं NALANDA UNIVERSITY, नालंदा विश्वविद्यालय। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट में आपको दिया हुआ है, Nalanda University is a very old university located in Rajgir, Bihar, India. यानी कि जो NALANDA UNIVERSITY है क्या है, सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है। तक्षशिला के बाद जो नाम आता है वो NALANDA UNIVERSITY का आता है। देखिए जो तक्षशिला का टाइम था वो फिफ्थ सेंचुरी तक रहा था। अब यहाँ पे ये जो नालंदा है ये फिफ्थ से सिक्स सेंचुरी तक इसका टाइम टाइम पीरियड रहा है और ये बिहार में राजगीर नामक जगह पे थी। सेकंड पॉइंट देखिए, the ancient place Nalanda flourished in fifth and sixth century under Gupta period. यानी कि जो नालंदा टाइम था, NALANDA UNIVERSITY का टाइम था वो क्या था, फिफ्थ से सिक्स सेंचुरी के अंदर था। और गुप्ता जो डायनेस्टी थी उसके अंडर ही क्या थी, ये यूनिवर्सिटी बहुत फूली फली थी, यानी कि बहुत बड़ा बड़ी हुई थी, इसके अंदर काफ़ी काम किया गया था, इसको आगे बढ़ाया गया था। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट में आपको दिया हुआ है, according to historians Nalanda flourished between the reign of the Gupta king Sakraditya, also known as Kumar Gupta, reigned 415 to 55। यानी कि जो बहुत से हिस्टोरियंस हैं, इतिहासकार हैं, उनका मानना है कि जो नालंदा थी वो गुप्ता टाइम पीरियड में काफ़ी बड़ी बड़ी हुई थी, फली फूली थी वो, जिसमें मेन जो नाम आता है वो किंग सकरादित्य का आता है और जिनको हम कुमारादित्य, कुमार गुप्ता के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट आता है इसका fourth point, during its peak period the university had students from all over the world like China, Tibet, Korea along with Indian students and scholars. यानी कि जब इस यूनिवर्सिटी का पीक टाइम होता है, पीक टाइम क्या होता है, पीक पीरियड होता है जो सबसे अच्छा पीरियड होता है, जिस टाइम पे <coughs> कोई चीज़ फेमस हो रही होती है, है ना, वो उसका पीक टाइम माना जाता है। तो ये जो यूनिवर्सिटी का जो पीक टाइम था उस टाइम पे क्या था, <coughs> ओवरऑल पूरी दुनिया से यहाँ पे स्टूडेंट्स आते थे, चाहे वो चाइना हो, तिब्बत हो, कोरिया हो। तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ इंडियन स्टूडेंट्स ही यहाँ पे थे, या अगर इंडिया के अंदर है तो, तो अलग-अलग देशों से भी बच्चे यहाँ पे पढ़ने के लिए आते थे।
नेक्स्ट आता है इसमें फिफ्थ पॉइंट। देखिए फिफ्थ पॉइंट में आपको दिया हुआ है the library of Nalanda known as Dharmagunj और धर्मगंज। अब देखिए धर्मगुंज का मतलब होता है माउंटेन ऑफ ट्रूथ और धर्मगंज का मतलब ट्रेजरी ऑफ ट्रूथ। यानी कि जो NALANDA UNIVERSITY थी, लाइब्रेरी थी यूनिवर्सिटी के अंदर, उसको क्या है धर्मगुंज के नाम से भी जाना जाता था, जिसको माउंटेन ऑफ ट्रूथ बोलते हैं। माउंटेन ऑफ ट्रूथ तो मतलब सच्चाई का पहाड़, यानी कि वहाँ पे जो भी सच्चाई, जो रियलिटी बेस्ड बुक्स थे वहाँ पे अवेलेबल होती थी। और क्या बोला जाता था उसको, ट्रेजरी ऑफ ट्रूथ, यानी कि सच्चाई का खजाना। तो इस नाम से वहाँ पे लाइब्रेरी को जाना जाता था। Was the most renowned repository of Buddhist knowledge in the world at the time. तो देखिए रिनोन्ड का मतलब होता है यहाँ पे प्रसिद्ध, और रिपोजिटरी यानी कोष या खजाना। तो ये क्या था, एक बहुत प्रसिद्ध खजाना था बुद्धिस्ट नॉलेज के अंदर, और जो कि दुनिया में बहुत <coughs> माना जाता था और दुनिया में इसका नाम होता था। तो आप ये मान के चलिए कि जो बुद्धिस्ट लाइब्रेरी, एक तरीके से बुद्धिस्ट लाइब्रेरी थी, बुद्धिस्ट टाइम के पीरियड के ये यूनिवर्सिटी थी नालंदा, और उसके अंदर जो लाइब्रेरी थी उसको क्या है कि आपको वर्ल्ड के अंदर आप सोच सकते हैं कि उसको एक खजाना माना जा रहा है दुनिया के अंदर, यानी कि उसके अंदर आपको हर तरीके की नॉलेज की बुक्स वहाँ पे अवेलेबल थी बच्चों के पढ़ने के लिए। नेक्स्ट आता है इसमें six point, its collection was said to comprise hundreds of thousand of volumes. यानी कि जो उस लाइब्रेरी के अंदर कलेक्शन था बुक्स का, उसमें क्या था कि सैकड़ों हजारों किताबें थी, बुक्स होती थी जो बच्चों को पढ़ने के लिए काफ़ी यूजफुल रहती थी। Students of Nalanda studied Mahayana and Hinayana text of Buddhism. यानी कि जो वहाँ के स्टूडेंट्स थे नालंदा के, वो क्या पढ़ते थे, महायाना एंड हिनायान, ये नाम है इनके बुक बुद्धिज्म के, तो उसको स्टडी करते थे। नेक्स्ट है इसमें एट पॉइंट, एट पॉइंट है इसके अंदर, some of other subjects in the university were Vedas, logic, Sanskrit grammar, medicine and Samkhya. यानी कि ऐसा नहीं था कि वहाँ पे सिर्फ महायान या हिनायान ही पढ़ रहे हैं बच्चे, वहाँ पर वेदास की नॉलेज भी दी जाती थी, लॉजिक, संस्कृत ग्रामर, मेडिसिन, संख्या, ये सारी नॉलेजेस बच्चों को मिलती थी। क्योंकि अभी हमने ऊपर जो पॉइंट्स पढ़े उसमें पढ़ा था कि वहाँ की जो लाइब्रेरी थी वहाँ पे कितनी सैकड़ों किताबें होती थी जिससे बच्चों को सारी नॉलेज का वो गेन करते थे। नेक्स्ट इसमें आ जाते हैं नाइन्थ पॉइंट पर।
Chinese scholars like Xuanzang, देखिए यहाँ पे नाम दिया हुआ है Xuanzang and I King visited Nalanda University in seventh century. यानी कि ये क्या थे, सेवेंथ सेंचुरी के अंदर ये लोग क्या थे, पढ़ने आए थे नालंदा को, एक तरीके से विजिट करने आए थे ये लोग, उस पर स्टडी करने आए थे, क्योंकि स्कॉलर्स थे तो अपनी नॉलेज को इन्हेंस करना चाहते थे। पर वो NALANDA UNIVERSITY में आके इतने प्रभावित हुए कि वहाँ पे वो क्या है, खुद एक स्टूडेंट बन गए वहाँ पे, और वहाँ पे उन्होंने योग शास्त्र की नॉलेज ली, योग शास्त्र। नेक्स्ट इसमें आता है टेंथ पॉइंट। तो देखिए the great li the great library of Nalanda University was so vast, यानी कि जो NALANDA UNIVERSITY की लाइब्रेरी थी इतनी बड़ी थी वो कि ऐसा माना जाता है that it is reported to have burn for three months after the Mughal set fire to it, sacked and destroyed the monasteries and drove the monks from the site. यानी कि जो लाइब्रेरी थी इतनी बड़ी थी कि वहाँ पे क्या है कि हम जब वो मुगल्स ने वहाँ पे आग लगा दी थी, फायर बर्न कर दिया था, तो उसमें क्या तीन महीने उन किताबों को जलने में लग गए थे। और जो मुगल्स एम्पायर से उन्होंने जो मुगल्स थे उन्होंने क्या करा, उन मोनेस्ट्रीज को उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया, उन मठों को बिल्कुल ख़त्म कर दिया, लाइब्रेरी को जला दिया, और वहाँ पे जितने भी साधु थे उन सबको <coughs> उन्होंने क्या करा, भगा दिया वहाँ से। नेक्स्ट पॉइंट हमें दिया हुआ है Nalanda was destroyed thrice by different dynasties, यानी कि NALANDA UNIVERSITY को तीन बार बिल्कुल डिस्ट्रॉय किया गया था अलग अलग डायनेस्टी के थ्रू। तो इसमें देखिए जो नाम आता है वो किसका आता है, मामलुक डायनेस्टी। तो देखिए Mamluk dynasty of Delhi Sultanate destroyed the place of Nalanda. तो मामलुक जो डायनेस्टी थी, सल्तनत थी, इन्होंने नालंदा प्लेस को बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर दिया था। इसके बाद जो सेकंड नाम आता है, Nalanda was sacked by Turkic Muslims invaders under Bakhtiyar Khilji in 1193। यानी कि जो बख्तियार खिलजी था उसके अंडर में तुर्किक मुस्लिम्स ने भी इसको NALANDA UNIVERSITY को एकदम लूट लिया था, ख़त्म कर दिया था 1193 के अंदर, जो कि बुद्धिज़्म के एकदम ख़त्म होने का कारण बना था उस टाइम पर। नेक्स्ट पॉइंट है इसके अंदर आपका, in 2006 Singapore, Japan, China and India and other nations announced a proposed plan to restore and revive the ancient site as Nalanda International University. यानी कि 2006 के अंदर सिंगापुर, जापान, चाइना और इंडिया, इन सबने मिलकर क्या है कि एक प्लान बनाया कि मतलब प्रपोज किया प्रपोज किया उन्होंने सरकार को इस तरीके से कि जो NALANDA UNIVERSITY है उसको क्या है दोबारा से रिस्टोर करना चाहिए by the name of Nalanda international university. और इसी के चलते क्या है कि जो यूनेस्को है, today it is UNESCO world heritage site in India. क्या आज ये क्या है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन चुकी है, यानी कि विश्व विरासत स्थल ये बन चुका है यूनेस्को का। तो इसकी जो इम्पोर्टेंस है ये आप लोगों ने देखो पढ़ी। थोड़ा सा मेरा गला ख़राब है तो मुझे बीच बीच में थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है, बट I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा, मैं इस पर फिर दोबारा से आप लोगों के लिए वीडियो ज़रूर लाऊंगी, क्योंकि बीच बीच में मुझे थोड़ी सी खांसी हो रही थी गला ख़राब होने की वजह से, तो I think कि आप लोगों को थोड़ा प्रॉब्लम हो उसको सुनने में। और अगर प्रॉब्लम नहीं हुआ है, क्लियर है, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर ज़रूर बताइएगा कि सही लगा आपको या नहीं लगा है, ताकि मुझे वो क्लियर रहे। तो देखिए हम लोगों ने तक्षशिला के बारे में पढ़ा, तक्षशिला की मैंने वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर की, उसके बाद में आप लोगों के साथ में NALANDA UNIVERSITY आज मैंने शेयर किया है, और आप लोगों के साथ में मैं तो वो विक्रमशिला भी शेयर करूँगी कि विक्रमशिला जो यूनिवर्सिटी थी, क्योंकि वो भी एंशिएंट टाइम की यूनिवर्सिटी मानी जाती है विक्रमशिला। तो जो अब मेरा अपकमिंग वीडियो होगा वो विक्रमशिला के ऊपर होगा, तो मेरे साथ आप बने रहिए। और बहुत ही यूज़फुल मैं वीडियोस आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ, और सभी बच्चों के लिए जो COMPETITIVE EXAMS की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी एक एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं शेयर कर रही हूँ, तो उसको आप ज़रूर देखें। और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे ज़रूर पूछिए। <clears throat> इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप लोगों को देखी तो मेरे अदर सोशल मीडिया लिंक्स हैं, चाहे वो आपका इंस्टाग्राम है या टेलीग्राम है, वो मैंने लिंक उस पर दिए हुए हैं, तो आप उस लिंक पे जाकर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। अभी के लिए thank you, धन्यवाद।